नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका ZenInnovations में। दोस्तों, आपके घर में अगर इन्वर्टर लगा हुआ है तो मोस्ट प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि आपका जो इन्वर्टर का कनेक्शन है वो सिंगल वायर का कनेक्शन है। मतलब यहाँ से जो आपके घर में वायरमैन वायरिंग करता है तो इन्वर्टर में से वो एक ही सिर्फ फेज की वायर निकाल के आपके घर में लगाता है और उसका Neutral जो है वो छोड़ देता है। और दोस्तों, ये जो कनेक्शन मेथड है ये मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और इससे जो है होने वाले जो नुकसान है वो हमने डिस्कस किए थे क्यू एन एपिसोड में। आपको क्यू एन एपिसोड यहाँ पे मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, ये जो मेथड है ये India में इतनी कॉमन हो गई कि कई बार जब आप वायरमैन को पूछते हैं कि सर आप यहाँ पे जो है एक ही वायर लगा रहे हैं, तो कई लोग आपको इस तरह से जवाब देते हैं कि आपका जो इन्वर्टर होता है ये खुद की Neutral बनाता ही नहीं है। मतलब जो Neutral हमको लगाना होता है वो ग्रिड में से कॉमन करके ही लगाना होता है, अदरवाइज आपका जो लोड है वो नहीं चलेगा। तो दोस्तों, उसी चीज को जो है हम आज यहाँ पे टेस्ट करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन बता दूं तो यहाँ पे मेरे पास में है दोस्तों माइक्रोटेक का 800 VA sine wave model. ये 12 वोल्ट का मॉडल है। यहाँ पे मैंने जो है एक 12 वोल्ट बैटरी लगा रखी है। बैटरी का वोल्टेज देखने के लिए मैंने यहाँ पे जो है एक वोल्ट मीटर लगा रखा है। और दोस्तों, इन्वर्टर का इनर वर्किंग किस तरह से होता है, इसके मॉस्फेट ट्रांसफार्मर किस तरह से चलते हैं, अगर ये जानने में आपको इंटरेस्ट हो तो वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे जो है मैंने इन्वर्टर का आपको कॉन्फ़िगरेशन बता दिया। अभी आपको जो है मैं वायरिंग का कॉन्फ़िगरेशन बता देता हूँ। तो दोस्तों, इस चीज में किसी भी तरह की कंफ्यूजन ना रहे उसके लिए जो इन्वर्टर है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये कंप्लीटली फ्लोटिंग है। ये देखिए, मतलब यहाँ पे जो है ग्रिड कंप्लीटली डिस्कनेक्टेड है, इसका चार्जिंग जो है कंप्लीटली निकला हुआ है। ये जो वायर्स हैं डायरेक्टली बैटरी में जाती हैं, कहीं और नहीं जाती। और हमारा जो लोड है वो देखिए डायरेक्टली यहां से इस तरह से इस बल्ब में दिया हुआ है। मतलब इस बल्ब को चलने के लिए इस इन्वर्टर में से दोनों फेज और Neutral को आना जरूरी है। अगर यहां से Neutral नहीं आएगा तो हमारा बल्ब जो है वो नहीं चलेगा। बाकी आप लोग दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि जैसे ही मैं ये सिल्वर बटन से इस इन्वर्टर को ऑन करूंगा तो क्या हमारा बल्ब चलेगा या नहीं। आइए टेस्ट करके देख लेते हैं। तो ये जो है मैंने इन्वर्टर ऑन किया और हमारा जो बल्ब है ये चलने लग गया है। और इस चीज से दोस्तों यहाँ पे प्रूव हो जाता है कि जो हमारा इन्वर्टर है वो दोनों मतलब फेज और Neutral जो है दोनों जनरेट करता है। अब आप लोग कहेंगे कि सर अगर यहां से जो है फेज और Neutral दोनों जनरेट करता है, लेकिन हमारे वायरमैन ने जो है यहाँ पे एक सिंगल वायर लगा रखी है, तो हमारे घर के अंदर जो बल्ब लगे हुए हैं, जो फैंस लगे हुए हैं, उनको चलने के लिए Neutral कहां से मिलता है। मैं इसको बंद कर देता हूं।
तो इसका जो जवाब है दोस्तों यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड वीडियो में मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं, जिसमें मैंने प्रैक्टिकल करके बताया है कि आपके घर में अगर सिंगल वायरिंग का कनेक्शन है तो उसमें जो Neutral है वो कहां से मिलता है। तो दोस्तों ये छोटा सा एक्सपेरिमेंट यहाँ पे प्रूव कर देता है कि जी हाँ, आपका जो इन्वर्टर है बाकायदा Neutral बनाता है और उस Neutral को आपको एक्चुअली यूज करना है। अगर आप उसको कनेक्ट नहीं करेंगे तो ये जो है एक तरह से जुगाड़ माना जाएगा। और सही से जो लगाने का तरीका है वो कुछ इस तरह से रहेगा कि आपके इन्वर्टर में से आप लोग फेज तो लेते ही हैं, साथ में आप Neutral भी लीजिए, अर्थिंग भी लीजिए, और आपका जो इन्वर्टर है उसको अर्थिंग में लगाना ना भूलिए। तो यहाँ पे जो है इनपुट में भी आपको अर्थिंग प्रोवाइड करना है। दोस्तों छोटा सा एक्सपेरिमेंट कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइए, और इस तरह के जो है और छोटे मोटे एक्सपेरिमेंट आपको नीचे इलेक्ट्रॉनिक्स 101 Playlists में देखने को मिल जाएंगे। So that is it for this little experiment guys. Take care and have a nice day.